तो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मतलब 10 dream11 की विनिंग टीम्स देखने वाले। ऑफ कोर्स यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। ये है match South Africa versus Netherlands के बीच की 10 dream11 की विनिंग टीम्स बनाने वाला हूँ और साथ ही साथ आपको दिखाने वाला हूँ कि किस किस को आपको लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। वीडियो को शुरू करते हैं। मैच को मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने ऑफकोर्स टीम नहीं बनाई है तो नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है और साथ ही साथ आप देख सकते हैं my team पर भी मैं ऑलरेडी 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जहाँ पे जाके मल्टीपल्स टीम बनाना थोड़ा आसान होता है, तो इसी इसी ऑप्शन को मैं प्रेफर करता हूँ और आपको मैं वहाँ पे जाके ही 10 टीमें एक एक करके प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। My team पर क्लिक करते हैं, पहली टीम आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि अफ्रीका की टीम थोड़ा ज़्यादा मतलब प्लेयर रहने वाले हर टीम में, लेकिन ऐसा नहीं कि नीदरलैंड के प्लेयर नहीं रहेंगे। यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को मैंने पहली टीम में ले लिया है एज ए विकेट कीपर। यहाँ पे आपके पास 3 ऑप्शन है, लेकिन मैं अगली टीमों में आपको कहीं ना कहीं चेंजेस ज़रूर करके दिखाता जाऊँगा। अब बात करते हैं दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि डेविड मिलर, are van der Dussen और वी सिंह, मतलब ये 3 बंदे हैं जिनको मैंने मतलब बैटिंग में यहाँ पर शामिल कर लिया है। उसके बाद अगर ऑलराउंडर की बात करो तो एकरमैन है, मार्क्रम है और बी डी लीड और मार्को जॉनसन, इस तरह से 4 ऑल बंदे हैं जिनका परफॉर्मेंस पूरी तरह से काफ़ी बढ़िया रहा है, काफ़ी शानदार रहा है और इसीलिए इन चारों को साथ में मैंने ले भी लिया है। मोस्टली यहाँ पर ये चारों बंदे मैं कहीं पे ज़्यादा ज़्यादा टीमों में ड्रॉप नहीं करूँगा, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं। पी वैन, उसके बाद केशव महाराज को भी मैंने यहाँ पर ले लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और आखिर में रबाडा भी मेरे पास हर करीब करीब हर टीम में रहने वाले, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इनको भी ले लिया है क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाज है ये भी। इसके बाद अब अब of course one and only last 2 matches में 2 शतक लगा चुके हैं, वो है क्विंटन डिकॉक, और इनको कैप्टन बनाना ज़रूरी है दोस्तों। साथ ही साथ इनको बी डी लीड्स भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इनको वाइस कैप्टन मैं बनाने जा रहा हूँ। उल्टा करना चाहे तो आप ज़रूर उल्टा कर सकते हैं, बी डी लीड्स को कैप्टन, डिकॉक को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों दोनों काफ़ी टक्कर के प्लेयर है और दोनों काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर चुके हैं और आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। चलिए दोस्तों, पहली टीम तो काफ़ी बढ़िया है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए लगाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं है। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम हमें देख लेनी है।
दूसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर क्लासेन को भी मैंने ले लिया है, डिकॉक को भी मैंने ले लिया है, दो कीपर मेरे साथ रहने वाले वैंडर दुसेन, एम एम ओ डाउड को फिर से मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे। उसके बाद मेरे पास एकरमैन फिर से रहेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मरक्रम रहेंगे, बीडी लीड्स, मार्को जानसन, चारों फिर से, जैसे कि आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि चारों काफ़ी जगह पे मेरे पास रहने ही वाले हैं। तो ऑलराउंडर में तो मैंने कोई चेंज नहीं किया, लेकिन गेंदबाजी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने वी पी वैन को, रबाडा को, दत्त को, तीनों को यहाँ पर लिया है और काफ़ी बढ़िया ये भी गेंदबाजी है, मतलब इनको भी विकेट मिले हैं, दत्त को भी, तो आप ज़रूर इनको भी ज़्यादा टीमों में ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल हमारी दूसरी टीम भी हो चुकी है, कैप्टन बीडी लीड्स को बनाया, मरक्रम को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों एज अ मतलब अगर देखेंगे तो ऑलराउंडर है, काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो आप दोनों के साथ ज़रूर जा सकते हैं, एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के टीम अच्छी खासी है, ग्रैंड लीग के लिए तो ज़रूर प्रीफर करूंगा, स्मॉल लीग के लिए भी आप, बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर प्रीफर करूंगा, स्मॉल लीग के लिए भी आप अगर यूज़ करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं और तीसरी टीम हमें देख लेने किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम की बात करूँ तो, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर फिर से मैं यहाँ पर तीसरी टीम की बात करें तो मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा कि कॉन्टन डिकॉक को मैंने यहाँ पर लिया है एज अ विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लिया है। टी बाउमा रहेंगे, are van Dussen, दोनों बैट्समैन यहाँ पर जरूर रहेंगे। Of course allrounder Ackermann, Markram, B D Leeds, Marco Jansen, चारों ऑलराउंडर मेरे पास यहाँ पर फिर से रहने वाले हैं। लेकिन इस टीम की एक अलग बात यह है कि मैं यहाँ पर चार गेंदबाजों को भी इस टीम में शामिल करने वाला हूँ। पी वैन रहेंगे, महा केशव महाराज, रबाडा और ए दत्त, चारों अच्छे खासे गेंदबाज है, चारों ने काफ़ी बढ़िया भी परफॉर्मेंस किया, तो आप ज़रूर इन चारों को साथ में लेंगे तो फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। मरक्रम को कैप्टन, रबाडा को वाइस कैप्टन, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी भी कर सकता है, तो एक अच्छा खासा गेंदबाजी विकेटें निकाल सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। कुल मिला के अच्छी टीम है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं कोई। चलिए दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं। चौथी टीम हमें देखनी है। चौथी टीम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं और भी हटके करने जा रहा हूँ। Quinton de Kock, Heinrich Klaasen, A और एडवर्ड्स, तीनों कीपर को मैं इस टीम में शामिल करूंगा। हो सकता है तीनों कीपर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर ले कल, तो इसीलिए यहाँ पर हमें पछतावा ना हो, तो इसीलिए इनको भी मैं यहाँ पर ज़रूर शामिल कर लूँगा। इसके बाद वैन डर दुसेन और यहाँ पर निंदुरन को भी मैं इस टीम में शामिल करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कल अगर ये अच्छा खेल जाते हैं तो हमें नुकसान ना हो, इसलिए इनको कहीं ना कहीं एक कुछ टीमों में ज़रूर लेना होगा। उससे Ackermann, Markram, BD Leeds, Marco Jansen ये तो हमारे पास ज़रूर रहने वाले, जैसे कि आपको पता ही है। लेकिन गेंदबाजी में देख सकते हैं तो यहाँ पर मैंने दो ही गेंदबाजों को शामिल किया है, पी वैन और रबाडा, बाकी किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूँगा। कुल मिला के मेरे पास ऑप्शन ही दो बचे थे, तो इसीलिए इन दोनों को ही मैं इस टीम में शामिल करूंगा। अब चलते हैं, बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो ऑफकोर्स मार्को यानसन को इस टीम का कैप्टन रखूंगा और डिकॉक को वाइस कैप्टन रखूंगा। हो सकता है डिकॉक से भी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कल मार्को यानसन कर ले, तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना फायदेमंद साबित हो सकता है। फिर भी अगर आपको लगता है उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, क्विंटन डिकॉक को कैप्टन और यानसन को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। कुल मिला के इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। थोड़ी रिस्की है टीम, तो आपको ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करनी ही है, लेकिन बड़ी लीग के लिए भी यूज़ करनी है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर रहेगा। इस टीम को क्लोज करते हैं। पांचवी टीम हमें यहाँ पर देखनी है। पांचवी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं क्विंटन डिकॉक के साथ साथ हेनरिक क्लासेन को ही लूंगा। एडवर्ड्स को इस टीम में मैंने ड्रॉप कर दिया है। इस बार वैन डर दुसेन और टी निंदुबरन को फिर से ले लूंगा। मर्क्रम और बीडी लीड्स दो ही यहाँ पर ऑलराउंडर रखूंगा मैं, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मुझे लगता है कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहेंगे तो ही हमारी कोई ना कोई टीम आपको बड़ी लीग जिता सकती है या ग्रैंड लीग जिता सकती है। अगर हम सेम टीमें बनाते जाएंगे और कुछ भी बड़े चेंजेस नहीं करेंगे तो आपके जीतना मुश्किल है दोस्तों। यहाँ पर are van der Dussen पांच गेंदबाजों को ले रहा हूँ, महाराज, रबाडा, टी शमशी को भी लूँगा, दत्त को भी यहाँ पर शामिल कर लूँगा। इसके अलावा पांच गेंदबाज होने की वजह से हमारी गेंदबाजी काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गई है दोस्तों। और अगर सच में अगर ये पांचों अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पर कगिसो रबाडा को मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। वाइस कैप्टन जाऊँगा हेनरिक क्लासेन के साथ, क्योंकि क्लासेन भी काफ़ी ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर लेते हैं दोस्तों, तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। रबाडा नीदरलैंड्स की टीम है दोस्तों, मुझे लगता है कि कल रबाडा का फाइव विकेट हॉल होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मेरा मुझे लगता है कि पाँच विकेट कम से कम ये ले सकते हैं, तो अगर आप इनको कैप्टन बना के रख दे तो आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी होगी, इसीलिए मैंने इनको यहाँ पर कैप्टन बना दिया है। ये भी टीम मैं सिर्फ माफ कीजिएगा दोस्तों, सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए ये भी टीम मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी टीम है तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो कुल मिला के इस टीम को क्लोज करते हैं। छठी टीम हमें देख लेनी है।
छठी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर डिकॉक एडवर्ड्स दोनों को मैं ले रहा हूँ और क्लासेन को यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों फिर से बता दूँ कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहना होगा तभी हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। T Bavuma, are van der Dussen और वी सिंह, वी सिंह को भी हम कहीं ना कहीं ज़रूर लेंगे, ये भी बंद बंदा अच्छी बैटिंग कर लेता है, तो आप <coughs> माफ कीजिएगा दोस्तों, तो आप ज़रूर इनको कुछ, कुछ टीमों में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ऑलराउंडर में एकरमैन, मरक्रम और बी डी लीड्स तीन ही ऑलराउंडर रहेंगे मेरे पास, लेकिन गेंदबाजी में मेरे पास केशव महाराज, रबाडा और ए दत्ता फिर से तीनों रहने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है ये भी, और ज़रूर आप ये तीनों अच्छी विकेट्स आपको लेके देंगे जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। यहाँ पर अब are van der Dussen के साथ काफ़ी कम लोग जाएंगे दोस्तों, आज कैप्टन और वाइस कैप्टन केशव महाराज के साथ तो कुछ लोग जाएंगे मेरे ख्याल से, लेकिन काफ़ी कम जाएंगे वैन डर दुसेन, और हो सकता है कल दुसेन ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कर ले, तो इसलिए यहाँ पर इनको कैप्टन और महाराज को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। कहीं ना कहीं अगर आप और भी टीमें बनाते तो केशव महाराज को भी कहीं ना कहीं कैप्टन बनाते तो फायदेमंद हो साबित हो सकता है। ये भी टीम मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करूँगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ। ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देख लेनी है। सातवीं टीम की बात करूँ तो कॉन्टन डिकॉक अकेले फिर से मेरे पास इस बार रहने वाले एज अ विकेट कीपर। अब यहाँ पर मैं David Miller, are van der Dussen और डाउड, एम डाउड, इन तीनों को इस टीम में ले ले रहा हूँ क्योंकि तीनों अच्छे खासे हैं। इसके बाद नड नीडू कुमार को भी इस लूँगा, वी सिंह को भी इस टीम में रखूँगा। यहाँ पर थोड़ा अलग टीम बनाने जा रहा हूँ, थोड़ा ज़्यादा रिस्की भी हो सकता है। एकरमैन को इस टीम में ज़रूर रखूँगा क्योंकि मुझे लगता है ये तो रहने ही चाहिए हमारी टीम में। मरक्रम और बी डी लीड्स, इस तरह से तीन ऑलराउंडर भी मेरे पास रहने वाले हैं और मार्को यानसन भी मैं इस टीम में ज़रूर रखूँगा। इसके बाद अगर बात करें तो सिर्फ और सिर्फ पी वैन ही मैंने इस गेंदबाजी में रखा है, बाकी किसी और को मैं गेंदबाजी में ले भी नहीं सकता क्योंकि मैं ऑलरेडी मेरे ख्याल से पांच बैट्समैन ले चुका हूँ। उसके बाद अगर देखें तो चार ऑलराउंडर ले चुका हूँ, तो यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शन बचते भी नहीं है। बीडी लीड्स काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। हाँ, अफ्रीका के खिलाफ है तो थोड़ा डाउट है मुझे वो अच्छा करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन मुझे लगता है अच्छा करेंगे, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। मार्को यानसन भी अच्छा कर सकते हैं तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, मार्को यानसन को कैप्टन, बीडी लीड्स को वाइस कैप्टन, लेकिन मुझे लगता है बीडी लीड्स ज़्यादा बेहतर है मार्को यानसन से, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं। ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है और इस टीम को भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए ही प्रेफर करूँगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है या नहीं करनी है मैं फिर से आप पर ही छोड़ता हूँ। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज करते हैं। आठवीं टीम हमें देख लेनी है।
आठवीं टीम की बात करूँ तो फिर से मैं क्विंटन डिकॉक के साथ ही जाऊंगा as a wicket keeper. R van der Dussen, M O Wood Dowd और वी सिंह, तीन अच्छे खासे बैट्समैन फिर से मेरे पास रहने वाले। Ackermann, Markram, B D Leeds और मार्को यानसन, चार ऑलराउंडर फिर से मेरे पास रहेंगे। जैसे कि शुरुआत में ही मैंने बताया, इनमें से कुछ को निकालने की मैं ज़रूर कोशिश की है कुछ जगह पे, लेकिन हर जगह पे मैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा साथ में लेने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं पी वैन को मैंने इस टीम में रखा है, रबाडा को भी रहने दिया है और टी शमशी को भी इस टीम में रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है तीनों अगर धमाका कर देते तो ज़्यादा लोग या ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं रखेंगे, इसीलिए ग्रैंड लीग जीतने का मौका भी हमें मिल सकता है। तो इस टीम को भी सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज करना है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज करें तो बेटर रहेगा। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है यूज कर सकते तो आप पर छोड़ता हूँ मैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं। नौवीं टीम हमें देख लेनी है। नौवीं टीम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, फिर से डिकॉक के साथ ही जाऊंगा। Are are van der Dussen और एम ओ डाउड, इन दोनों को ही एज अ बैट्समैन मैं इस टीम में चूज कर रहा हूँ। ऑलराउंडर में मरक्रम फिर से रहेंगे, एकरमैन फिर से रहेंगे, बीडी लीड्स, मार्को एंसन, ये फिर से चारों बंदे मेरे पास रहने ही वाले हैं। उसके बाद गेंदबाजी की बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं P Van, Keshav Maharaj, Kagiso Rabada और ए दत्त, फिर से चार मेरे पास अच्छे बंदे हैं गेंदबाजी में, चारों आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करा के दे सकते हैं। कुल मिला के ज़बरदस्त टीम बनी है। यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही मैं इस टीम का वाइस कैप्टन कगिसो रबाडा को बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है दोनों अपनी अपनी जगह पे ओपनिंग के लिए आते हैं। जैसे कि बॉलिंग के लिए रबाडा ओपनिंग के लिए आएंगे या फिर वन चेंज पर आएंगे, लेकिन विकेटें ले सकते हैं। डिकॉक को बैटिंग में ओपनिंग के लिए आएंगे, तो मुझे लगता है कल दोनों का परफॉर्मेंस धमाकेदार हो सकता है, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना फायदेमंद रहेगा। उल्टा करना चाहे तो जरूर कर सकते हैं, रबाडा को कैप्टन और डिकॉक को वाइस कैप्टन, लेकिन मैं इसी तरह से रखूंगा। अगर फिर भी आप करना चाहे तो कर सकते हैं। इस टीम को भी मैं कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी इतनी भी बुरी नहीं है। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। दसवीं और फाइनल टीम हमें देख लेनी है, वो भी काफ़ी बढ़िया बनी है। क्विंटन डिकॉक फिर से मेरे पास रहने ही वाले हैं, क्योंकि इनको पिछले दो मैचेस में दो शतक है, तो ड्रॉप करना काफ़ी मतलब रिस्की हो सकता है। फिर भी अगर आपको लगता है कि कर सकते हैं तो आप कर दीजिएगा। David Miller, T Bavuma, R van der Dussen, V Singh, चार मेरे पास बल्लेबाज रहने वाले। अब आपको एक बात और बता दूं कि डेविड मिलर को मैं कहीं पे कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बना पाया। अगर आप 10 से ज़्यादा टीमें लगाते तो कहीं ना कहीं डेविड मिलर को भी कैप्टन जरूर बनाएगा। मर्क्रम और बीडी लीड्स दोनों फिर से मेरे पास ऑलराउंडर में रहेंगे, और are van मर्व मेरे पास गेंदबाजी में, केशव महाराज, कगिसो रबाडा, तहजीब शमशी, इस तरह से चार अलग गेंदबाजों को मैंने लिया, लेकिन रबाडा को ड्रॉप नहीं किया है। तो यहाँ पर थोड़ी अलग टीम है। कैप्टन बाउमा को बना रहा हूँ और बी डिलेट्स को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है। एज अ ग्रैंड लीग आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। स्मॉल लीग यूज़ करनी है नहीं करनी मैं फिर से आप पर ही छोड़ता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आप सबको मेरी दस टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद भी आया, थोड़ा भी पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो कुछ चेंजेस रहते हैं तो वो भी बता सकता हूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे किसको लिया गया है। साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की भी पूरी कोशिश करूँगा, तो ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।